जय माता दी दोस्तों। बिगड़ना प्रारंभ हुआ है रिश्ता तुम्हारा और तुम्हारे पार्टनर के बीच, और धीरे धीरे ये बातें बस बिगड़ती चली जा रही हैं। बहस शुरू हो गई है। बात बात पर वो कहता है तुम्हारे साथ नहीं रहना। वो कहता है कि अब तुम मुझे अच्छी नहीं लगती। यदि ये रिश्ता उन पर भार बनता जा रहा है और आपको भी संभालना मुश्किल हो रहा है, इस रिश्ते का अब क्या करें? ऐसा कौन सा उपाय करें कि मेरे पति मुझसे फिर से प्रेम करने लगे? नमक का आज जो प्रयोग मैं बताने जा रही हूँ, केवल पांच मिनट के अंदर आप अपने पति को पूर्ण रूप से अपने वश में कर सकती हैं। नमक क्या है? नमक शुक्र है, नमक चंद्रमा है। वशीकरण शास्त्र में, तंत्र शास्त्र में, ज्योतिष शास्त्र में नमक का बहुत अधिक महत्व है। मैं कहती हूँ कि एक मुट्ठी नमक से आप अपने और अपने पति के बीच संबंधों को सुधार सकती हैं। केवल पांच मिनट में आप अपने पति को अपने वश में कर सकती हैं। अचंभित कर देने वाला परिणाम आएगा। पति जो आपको देखता तक नहीं, आपको दिन रात देखने के लिए तरसेगा। वही पति जो एक शब्द बात नहीं करता, दिन रात आपसे बातें करने को तरसेगा। आपके नाम की माला जपने लगेगा। लोग उसे जोरू का गुलाम कहेंगे। असर इतना ज्यादा है कि प्रयोग आपने यहाँ किया और असर भी शुरू हो गया। तो ध्यान से सुनिए कि करना क्या है। आपको एक बड़ा सा जल पात्र लाना है। जल पात्र पीतल का होना चाहिए, चाहे पीतल की कठौती हो या बाल्टी। इसमें धातु बहुत मायने रखता है। नॉर्मल पानी को इसमें भरकर रख लें और इसमें दस नींबू निचोड़ दें। इस जल को अपने सामने रख लें। उत्तर दिशा की ओर चेहरा करके बैठ जाएं। दो सफेद कागज के छोटे छोटे टुकड़े ले लें। कागज के प्रथम भाग में अपने पति का नाम लिख दें। दोनों में पति का ही नाम लिखा जाएगा। अब आप इसको पलट दें। दोनों पर अपनी समस्या लिखें। मान लीजिए सौतन का मामला है तो सिर्फ सौतन लिखना। मान लीजिए कि पति सम्मान नहीं करता, झगड़ा करता है, प्यार नहीं करता, तो झगड़े लिखें, प्यार नहीं करता लिखें या सम्मान नहीं करता लिखें। जिस ओर समस्या लिखा है उस पर एक एक चम्मच नमक डाल दीजिए। दोनों को मोड़कर पुड़िया बना लीजिए। अब उसे हाथ में रख लीजिए। आंखें बंद कीजिए। पति की अनुभूति करने की कोशिश कीजिए, उन्हें देखने की कोशिश कीजिए।
वो ये प्रयोग आपके साथ कर रहे हैं, ऐसा महसूस करने की कोशिश कीजिए। उनके साथ बिताए पलों को याद कीजिए। जब वो दिखाई देने लगे, बिल्कुल ऐसा लगने लगे कि जैसे वो आपके साथ इस प्रयोग में है, तो हाथों को पांच मिनट के लिए जल पात्र में डाल दीजिए। अभी भी अपने पति का ही स्मरण कीजिए। ध्यान रखिए कि पांच मिनट से कम ना हो। पांच मिनट से थोड़ा ज्यादा हो जाएगा तो चलेगा, लेकिन कम ना हो। कुछ समय के बाद कागज भीग जाएगा, नमक भी गल जाएगा, समस्याएं ढीली पड़ जाएंगी। जल में ही नमक को, कागज को घुलने दीजिए, बहने दीजिए। उसके बाद उस पानी को टॉयलेट में फ्लश कर दीजिए। यकीन मानिए, केवल पांच मिनट के अंदर ये प्रयोग आपके रिश्ते को सुधार देगा। झगड़े लड़ाइयां मिठास में बदल जाएंगी। जय माता दी दोस्तों।